So welcome back to my YouTube channel दोस्तों यहाँ पर हुआवे भी अभी mid-range 5G SOC बनाने में लग चुका है जिसका example है Kirin 820 5G इस mid-range 5G chipset की comparison हमने पिछले वीडियो में की थी Flagship SOC के साथ में जो था Qualcomm की तरब से Snapdragon 865 लेकिन इस वीडियो में हम लोग इसकी बराबरी की chipset से comparison करने वाले है जो की है Qualcomm की तरब से Snapdragon 765G दोनों chipset budget 5G market में अपना great performance प्रोवाइट कर रहे है यहाँ पर Kirin 820 5G फिलाल Honor 30S में ही देखा गया है लेकिन यहाँ पर Snapdragon 765G आपको MI10 Lite में भी मिल रहा है यहाँ पर दोनों chipset की comparison करके देख लेते हैं कि इन दोनों chipset में से कौंसा chipset better होगा तो वीडियो पर आगे बढ़़े से पहले में आपको एक बत बता दू subscribe नहीं किया न चैनल को subscribe कर दीजिए और इस वीडियो को like कर दीजिए पसंद आ रही होगी तो चली वीडियो पर आगे बढ़ते हैं यह वाचिंग मा यूट्यूब चैनल टैक एक्स्पिनेंट इंडिया चली जानते हैं कुछ बढ़िया दोस्तों किसी भी chipset का key point होता है उसका CPU, GPU, fabrication process, architecture और connectivity तो इनी चार पांच चीजों के उपर हम लोग बात करेंगे और इसी किसाब से आपको हम बताएंगे कि कौन सा chipset आपकी सबसे better हो सकता है यहाँ पर camera support और जो video support है वो तो बात की बात है लेकिन यहाँ पर सबसे main होता है CPU, GPU, connectivity, fabrication process और architecture तो इनी के उपर हम बात करेंगे सबसे पहले fabrication process के बारे में बात करते है Snapdragon 765G में आपको 8NM TSMC fabrication मिलने वाला है जबकि किरिन 820 में आपको 7NM TSMC fabrication देखने को मिल रहा है यहाँ पे clearly किरिन 820 ज्यादा power efficient है Snapdragon 765G से CPU की बात करते हैं दोनों ही SOCs में आपको tri cluster design मिल रहा है किरिन 820 में आपको 1 plus 3 plus 4 वाला configuration मिल जाता है यहाँ पे आपको पहला core cortex A76 वाला मिलता है जो की 2.36 GHz की clock speed देता है उसके बाद है 3 core cortex A76 के जो की 2.22 GHz की clock speed देते है उसके बाद में 4 cortex A55 efficiency core है जो की 1.84 GHz की clock speed देते है Snapdragon 765G में आपको 1 plus 1 plus 6 वाला core configuration मिल जाता है यहाँ पे आपको पहला core cortex A76 वाला मिलता है जो की 2.4 GHz की clock speed देता है उसके बाद में 1 cortex A76 core है जो की 2.2 GHz की clock speed देगा देन उसके बाद में आपको 6 cortex A55 efficiency core मिलेंगे जो की आपको 1.8 GHz की clock speed देंगे यहाँ पे Snapdragon 765G में mid-tier section में number आपको कम मिल रहे है अगर Kirin 8205G से इसकी compare करते है तो लेकिन clock speed दोनों की सेम है तो Kirin 8205G ज्यादा बेटर होगा Snapdragon 765G से CPU performance में GPU and gaming की बात करते है Snapdragon 765G में यूज किया गया है कॉलकम की तरफ से Adreno 620 GPU जबकि Kirin 8205G में यूज हुआ है Mali G57 MP6 Mali G57 एक नया mid-range GPU सीरीज है ARM के तरफ से जो की वालहाल architecture पे बना हुआ है G57 सीरीज का performance इसके Mali G52 से 30% ज्यादा बेटर है Kirin 8205G का GPU 6 core GPU है इसलिए इसका GPU powerful है जो की Snapdragon 765G से काफी बेटर है Dimensity 800 का GPU भी यही है लेकिन वहाँ पे आपको 4 core वाला GPU मिलता है फिर भी यहाँ पे Snapdragon 765G से बेटर रिजल्ट देता है इसलिए यहाँ पे भी GPU performance में Kirin 820 बेटर है Display support की अगर बात करते हैं यहाँ पे आपको Snapdragon 765G में QHD Plus डिस्पले का सपोर्ट 60Hz पे मिलता है और Full HD Plus डिस्पले का सपोर्ट 120Hz पे मिल जाता है Kirin 820 में आपको सिर्फ Full HD Plus डिस्पले का ही सपोर्ट मिल रहा है तो यहाँ पे भी आप देख सकते है Snapdragon 765G Kirin 820 से थोड़ा सा बेटर है Memory के अगर बात कर लेते हैं यहाँ पे आपको Snapdragon 765G में LPDDRX का सपोर्ट मिलता है मतलब यहाँ पे आपको 12GP तक का RAM option मिल जाता है अगर बात कर लेते हैं यहाँ पे Kirin 820 के तो यहाँ पे भी आपको LPDDR4X का सपोर्ट मिलता है लेकिन यहाँ पे आपको 8GB तक का RAM option मिलता है तो मतलब यहाँ पे Snapdragon 765G slightly better है Kirin 820 से Camera and Image Processing के बात करते हैं तो Kirin 820 5G अपने ISP 5.0 के साथ में रहे इसमें Noise Reduction Algorithm यूज किये गए लाइक SLR, Dual Domain और यहाँ तक यह ISP 4K वीडियो केप्चर भी कर सकता है तो यहाँ पे दूसरी तरफ है Snapdragon 765G जिसमें मिलता है आपको Spectra 355 ISP जो की एक decent mid-range ISP है image और वीडियो प्रसेसिंग के लिए Huawei और Honor के phone Kirin chipset के साथ में आते और अच्छे photographic device भी माने जाते यही सेम चीज है Kirin 820 में दोने chipset का camera performance software optimization पर depend करता है software ही यहाँ पर decide कर पाएगा कि काउन सा better है but in my opinion 765G is better connectivity modem के अगर बात करते तो काफी important section है Kirin 820 में आपको मिल जाता है integrated 5G modem जो कि आपको Kirin 990 5G में भी मिल रहा है बला हूं 5000 5G modem की बात कर रहा हूँ यह modem ऐसे NSA 5G node को भी support करता है और multi mode 5G network के साथ में आ रहा है Snapdragon 765G में आपको मिलेगा Snapdragon की तरप से X52 integrated 5G modem यह भी NSA 5G mod को support करता है और multi mode 5G network के साथ में आता है बलान 5G modem के पास में better downloading और uploading speed है यहाँ पे आपको 4.6 Gbps की downloading speed मिलती है और 2.5 Gbps की upload speed मिलती है सब 6 5G network की बात कर रहा हूँ जबकि MMWave 5G network पे यह speed है 6.5 Gbps और 3.5 Gbps Snapdragon 765G में downloading speed आपको 3.7 Gbps की मिलती है और upload speed आपको 1.6 Gbps की मिलती है MMWave 5G network पे यहाँ पे Kirin 820 5G modem better है N2-2 benchmark की बात करते हैं यहाँ पे Snapdragon 765G का score रहा 3,2,847 Kirin 820 का score रहा 3,75,270 मतलब यहाँ पे भी N2-2 benchmark में Kirin 820 ने better score किया है Geekbench score की बात करते है Kirin 820 के single core का score रहा 3,490 Dual core का score रहा 11,200 Snapdragon 765G के single core का score रहा 3,072 जबकि multi core का score रहा 7,661 conclusion पे आजाते हैं यहाँ पे Kirin 820 5G clear winner है यहाँ पे Kirin 820 5G better होगा Snapdragon 765G से Each and every expect लेकिन यहाँ पे एक दिक्काच जरूर है देखें यहाँ पे Kirin के जो chipsets है वो सिर्फ आपको Honor और Huawei के smartphone में देखने को मिल रहा है बाकि जो दूसरी mobile manufacturer company है वो अभी इसका use नहीं कर रही है तो यहाँ पे आपके लिए एक problem यह हो सकती कि Kirin का chipset आपको सिर्फ Huawei और Honor के smartphone में ही मिल रहा है जबकि Snapdragon के chipset आते है like Snapdragon 765G की बात हो रही है तो उसी की बात कर लेते हैं Snapdragon 765G is widely open for each and every mobile manufacturers यहाँ पे comparison की बात हो रही है इसलिए Kirin 8205G clear winner होता है इस comparison का आप comment box पे comment करके मुझे ज़रूर बताईगा कि आपके साब से कौन सिप्सें better है इस comparison का फिलाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में वीडियो पसंद आयोगे तो वीडियो को like कर देजे चैनल सस्क्राब नहीं किया सब्सक्राब करके रख दीजी क्योंकि इस तरगे के डेली टेक वीडियो आप इस चैनल पर देखने वाली इस मिलाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में तब तक ये बाइ